अगर आप हमारे चैनल के पुराने सब्सक्राइबर हैं या फिर चैनल के वीडियो को फॉलो करते हैं तो आपको डेफिनेटली पता होगा कि हम वीक में दो-तीन बार टेक्निकल एनालिसिस वाली वीडियो डालते रहते हैं ये था लास्ट टेक्निकल एनालिसिस वाली वीडियो जहां पर हमने किया था टेक्निकल एनालिसिस ऑफ टाटस्टील, IDFC, First Bank, Philips Carbon और HEG का वीडियो के एंड में हमने पूछा था कि आप ऐसे कौन और चार अलग स्टॉक देखना चाहेंगे जिसके बारे में हम टेक्निकल एना अनालिसिस करेंगे दोस्तों अगर पिता आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल बेटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपको ऐसे कई सारी इंट्रेस्टिंग वीडियो चैनल पर देखने को मिल जाएंगे जै लिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं बात करते हैं आपके रिक्वेस्टेट चार टेकनिकल स्टॉक के बारे में उसके टेकनिकल लेवल्स के बारे में और वो चार स्टॉक है मदर संसूमी हैवल्स बजर पेंट्स और रैडिको खैतान तो यह चार स्टॉक को सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों हैवल्स के बारे में हैवल्स के लिए पहला ही डिस्क्रेमर में दे दू ये स्टॉक मेरे पोर्टफूलियो का हिस्सा है मैं हैवल्स को काफी दिनों से होल्ड कर रहा हूँ और आगे भी होल्ड करने की इच्छा रखता हूँ चलिए हैवल्स के टेक्निकल लेवल्स के बारे में बात करते हैं से अभी फिलाल गिरावट स्टार्ट हुआ है एक पॉजिटिव चीज है कि सारे ही मुविंग अवरेज करेंट मार्केट प्राइस के नीचे है तो डेफिनेटली सारे मुविंग अवरेज स्टॉक के प्राइस को सपोर्ट देगा यहां पर आप देख सकते हैं 20 मुविंग अवरेज जो है 736 वहां पर आके फिलाल स्टॉक ने सपोर्ट लिया है लेकिन यह काफी वीक सपोर्ट है बहुत ज्यादा अच्छा सपोर्ट नहीं है जहां तक यह गिर सकता है वहां से आपको खरीद लेना चाहिए हैवल्स को लॉंग टम के लिए मैं घर गिराव यह जो एक बुलिश साइन है में वह रेंज सबसे पहले आपके लिए जो करता हूं उसके लिए मुझे ट्रेंद लाइन रोकरना पड़ेगा सपोर्ट लें रेंडर ना करता हूं यह सारे नीचे वाले जो लोग है इसको टच करके क्लाइन अगर में जो करूं तो देखिए एक्जाक्ली मीट होता है ब्लू लाइन पे जो है 100 डे मूविंग आवरेज विचिजा 695 रूपीज पे तो ये होगे आपका रेंज का लो बेस और उपर का जो सीलिंग है वो में सारे ये चोटे-चोटे टॉप्स को टच करता हुआ एक लाइन अगर ड्रॉ करूँ तो देखे है लगभक 788 के ऊपर जाके यह घ्याव रेंज होता है तो यह रेंज देखे दूस्तों के M बुलिश सिगनेचर है, बुलिश साइन है, तो आने वाले समय में ये उपर की तरफ जाने के चांसे ज्यादा है, तो एक्सपैंडिंग रेंज में मुझे लग रहा है कि हैविल्स के चार्ट आने वाले समय में उपर ही जाएंगे, कमपनी तो काफी अच्छी है, रेजल्स भी काफी अच्छे है, लेकिन फिलाल के लिए अभी जो वेव दिख रहा है, ये अभी फिलाल गिरावट में है, लेकिन ओवराल पैटर्न उपर की तरफ ही पॉइंट कर रहा है, तो गिरावट जो कहां सक हो सकती है, डेफिनेटली 695 एक सपोर्ट लेवल बनेगा, उसके पहले भी आप खरीदारी कर सकते हैं, और वो लेवल है, 720 रुपीज के आसपास, 720 पे ये वाला जो टॉप है, में एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर सकता हूँ, ये 720 पर आकर रुपता है, यहाँ पर पार्शेल खरीदारी कर सकते हैं, उसके साथ-साथ 718 पर 50 डे मूविंग अवरे तो हैवल के चार्ट मुझे काफी पॉजिटिव लग रहे हैं, आपके खरीदारी के लेवल हो सकते हैं, 715, 695, उपर की तरफ जो रेंज है, वो डेफिनेटली 780 पहला टार्गेट आता है, और उसके उपर काफी उपर जा सकता है, क्योंकि उपर के पैटन अभी दिखे नह है, और अभी जहां पर वारी मातरा में जाने के मिल रहा है, और मदसन सुमी के चांसे दिखे जाल है जो है 171 पे यहां पर सब्सक्राइब तोड़ के सारे मुविंण आवरेज को तोड़ के नीचे आ चुका है साथ हम डिश को तोड़ेज के देखे है अव्डू मुविं आवरेज वेन ब्रोकर जैने 2017 तोढ़ेज पर एक निशानी की तरफ दिख रहा है उपर की तरफ में एक trend line draw कर सकता हूँ, आराम से एक easy trend line draw हो जा रहा है, सारे top को touch करके, और ये एक resistance trend line है, ये resistance trend line को तोड़ना बहुत ज्यादा important है, और ये resistance trend line आके meet होता है 200 day moving average पे, नीचे की तरफ भी एक दो trend line generate हो सकता है, मैं दो ही trend line draw कर लेता हूँ, सबसे पहले जो near term का trend line है, वो ये सब lows को touch करता हूँ, एक trend line और उसके साथ ये दो low को touch करता हूँ, दूसरा trend line, तो ये दूसरा trend line काफी weak trend line है, इसका pattern बहुत नीचे की तरफ है, ये important नहीं है, important है ये वाला trend line, ये वाला trend line आके लगभग meet होता है 120 रुपीज के नीचे, अभी फिलाल सारे indicators को देखिए, एकदम negative zone पे है, RSI cell है, MACD में negative crossover हो चुका है, और स्टोकैस्टिक भी बिल्कुल cell zone में ही है, फिलाल मदरसन सुमी को आप short कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे नीचे की तरफ पूरा range खाली है, 144 से लेके 130 रुपीज तक पूरा खाली है, यहाँ पे आपको बन सकता है, और उसके साथ 171 रुपीज पे भी दोस्तो एक में range ट्रॉकर सकता हूँ, यह सारे टॉप्स यहाँ पे 171 पे meet हो रहा है, तो 130 रुपीज स्टॉप लॉस, उपर की तरफ maximum range बन सकता है 171, फिलाल आप मदरसन सुमी पे short करके पैसा बना सकते हैं, आगे बढ़त हैं, बर्जर पेंट्स, यहाँ भी एक लंबा वाला range मुझे बनने को दिख रहा है, सबसे पहले मैं support वाला line ड्रॉकर लेता हूँ, support trend line, यह सारे लो, यह दोनों major जो low है, यह दोनों major low को टच करता हुआ, एक trend line है, जो meet होता है 290 पे, और इसी को मैं अगर पीछे की तरफ expand करूं, तो देखें, यह भी low को touch कर रहा है, तो यह definitely long term का trend line है, और यहाँ पे chart कई बार support लिया है, इस trend line से, तो यह trend line 290 रूपीज आपका long term का stop loss होगा, उसके पहले दोस्तो 200 day moving average 300 रूपीज पे support तो मिल ही रहा है, यह वाला एक पहला stop loss आप रख सकते हैं, लेकिन ज्य उपर की तरफ range मुझे सबसे पहले दिख रहा है, 330 रूपीज पे एक double top का formation, मैं एक line यहाँ पे draw कर सकता हूँ, और यहाँ पे दो बार touch होके prices नीचे आते हैं, एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे दो बार touch होता है, double top वाला formation, यहाँ तक range बन सकता है, अभी जहाँ प 302 रूपीज पे, उपर की तरफ पहला target दिख रहा है, 330 रूपीज और अगर आप ज्यादा देट तक इसको hold करके रखना चाहते हैं, अगले वाला target है, 340 रूपीज क्योंकि 340 रूपीज पे मैं एक resistance trend line draw कर सकता हूँ, यह दोनों top को touch करके, यह वाला resistance trend line तो पहला target आता ह 330 इसको cross करता है, तो 340 रूपीज तो current level पे आप खरीदारी कर सकते हैं, stop loss आपका होगा 302 उसके नीचे 290 और target आता है 30330 रूपीज और उसके बाद 340 रूपीज फाइनली बात करते हैं, ready को खैतान के बारे में, chart pattern काफी अच्छा है, अभी 200 दे moving average के ऊपर trade कर रहा है, आ एक trend line जो आके meet होता है 360 रूपीज, ये होगा आपका पहला वाला stop loss और अगर अब ज्यादा risk लेना चाहते हैं, तो ज्यादा risk की वाला stop loss at 320 रूपीज, मैं एक line यहाँ पर draw कर सकता हूँ, support line, past में देखे, यहाँ पर support फिलता है, दो बार, यहाँ पर एक बार, यहाँ पर 450 रूपीज के आसपास, मैं एक line draw कर सकता हूँ, चार बार stock prices इस line को touch करता है, एक, दो, तीन, और यह चार, चार बार touch करता है, तो यह एक बहुत crucial resistance line है, यहाँ तक prices जाने चाहिए, 394 रूपीज पर prices है, इस level पर आप खरीदारी कर सकते हैं, फिलाल तो सारे indicators by zone में ही है, 200 day moving average को stop loss रखके, आप इस level पर खरीदारी कर सकते हैं, और अगर आप ज्यादा risk लेना चाहते हैं, तो definitely, जैसे मैंने कहा, 360 रूपीज तक आप hold करके रख सकते हैं, लेकिन पहला target जो दिख रहा है, वो मुझे 450 रूपीज, उसके बाद अगर 450 को cross करता है, तो अगला ही target दि average, which is 387 रूपीज, उसके नीचे 360 रूपीज, और अगर आप बहुत risk लेना चाहते हैं, तो 320 रूपीज पर आप stop loss रख सकते हैं, पहला target 450, दूसरा target 500 रूपीज, तो यह था दोस्तों, आपके requested 4 stock के technical analysis, इस वीडियो के नीचे आप comment करके हमें को बताईए, कि ऐसे कौन और चार अलग stock है, जिसके बारे में आप technical analysis देखना चाहेंगे, comment करके please हमें बताईए, हम कोशिश करेंगे कि आने वाले वीडियो में आपके requested 4 stocks को लेके technical analysis करें, और levels ढूणने की कोशिश करें, तो वीडियो यहीं पर खतम होता है दोस्तों, इससे सबसे आप अपने investment का decision ले सकते हैं या फिर और जनकरी के लिए अपनो mobile number, email, id, comment में लिख दीजिए, आपको team से call मिल जाएगा, thanks for watching the video, दोस्तों पसंद आया है, तो like कर दीजिएगा, comment कर दीजिएगा, वीडियो को share भी कर दीजिएगा, thank you again for watching the video